या चार आर्दंकियों की वजय से जिनोंने हमारे जवान शहीद किये हमारी पगडी पे दाग लगाया हमें हथात किया या उनकी वजय से देश का विकास रुख जाएगा? क्या उनकी वजय से बाबा नानक की फिलोसफी आगे नहीं पड़ेगी? क्या उनकी बज़े से आप ये चाहते हो कि दो देशों के परधान मंत्रियों के निरने लिए हुए वो स्कटल हो जाएंगे तो फिर आप उनको तूल दोगे तो फिर आप उनको बढ़ावा दोगे इसी लिए यहां अव्जोत सिंग सिद्धू पेश है कि ये देश का इस सूबे का विकास कोई आतंकी गिर भी नहीं रखेगा और ये जो आज अनॉंस्मेंट्स हुई है पिछले सत्तर साल देख लीजिए क्या कोई ये दम रखके ये अनॉंस्मेंट्स कर पाया है एक एक देश को आतंकीयों के आगे कोई जुगा नहीं सकता ये बात बड़ी सुपष्टा इसलिए नवजोत सिंग से तू यहां है गुटने टेकने वाला नहीं है दूसरी बात जो मैं आपको आज करना चाहता हूँ मेरी बात जो होती है न उसको डिस्टॉट किया जाता है एक लाइन बोली जाती है उसको पूरी तरह से दिखाया नहीं जाता क्योंके बहुत लोग बहबीत होते है समझ रहे हो ना इंसेक्योर भी होते है लेकिन मैंने यही कहा था जो कल कहा था आज भी वहीं खड़ा हूँ कि आतंक वाद का ना कोई धर्म है ना कोई मजब है ना कोई देश है ना कोई जात है और गैसे लोहा लोहे को काटता है आग आग को काटती है सांप जब टंक मारता है तो उसका एंट्री डोड सांप का विश है वैसे ही कुचला जाना चाहिए कि मैंने यह कहा था जहां-जहां ऐसा होता है वहाँ अच्छाई का दौबार खोला होना चाहिए और बुराई को कुछलना चाहिए तो भाई जो कल एमबेसिडर से हो रही थी, हो क्या था? एक मिनट एक मिनट पिर आप जो करना चाहें, कहें, करिए यही कहा था कि भाई इसका पर्मानेंट सेलूशन निकलना चाहिए जवान ही क्यों खून से लट्पत हो क्यों शाहदते हो इसका प्रिवन्टिव मेज़र आना चाहिए यह दोबारा नहीं होना चाहिए 70 साल से जो हो रहा है वो दोबारा क्यों हो ये और ये कैसे हो सकता है इसको कैसे रोका जा सकता है इंटरनेशनल प्रेशर जो के कल हुआ आप देखिए कहा के करीब 50-60 अमबैसिडर से मुलाकात हुई गहां मैंने ये कहा है के इनको सजा मत दो कहां कहा है उसको अगर आप डिस्टॉर्ट करके चलाना चाहते है कोई चलाना चाहता हो तो वो आज भी कर सकता है मुझे उसके कोई अपती नहीं है मेरी कॉंशिएंस बिल्कुल ख्लियर मैं मैं लास्ट खत्म कर रहा हूँ उसूलों पे आचाहे तो टकराना जरूरी है और जिन्दा हो तो जिन्दा नजर आना जरूरी है जब कोई पॉलिटिशन जाता है तो शेहर जाम हो जाते है जब तीन अजार जवान जाता है तो भाई ट्रेकर क्यों नहीं चलता तो फिर भाई उन जवानों की जो हमारी सुरक्षा के लिए रात दिन लगाते हैं उनकी सुरक्षा का ध्यान क्यों नहीं रखा जाता है और उसका एक दिमॉरलाइजिंग एफेक्ट आता है क्यों उनको बाई एर नहीं ले जाया गया सबेरे तीन बज़े से वो चलते ही ये चिंतन के विशे है सारा देश एक चुट होके लड़ रहा है लेकिन क्या इन तीन चार लोगों की वज़े से आज करतारपुर जाब के कॉरिडूर पे क्वेस्टन मार्क लगेगा परधान मंत्रियों के किये हुए निरने पे क्वेस्टन मार्क लगेगा बाबा नानक भी बाबर से लड़े थे बाबा नानक के चरणों की धूल है ये नफजोज सिंग सिद्धू लेकिन बाबा नानक की फिलोसफी क्या थी क्या है ये सारी दुनिया जानती उस फिलोसफी को एक इंच भी कोई नीचे नहीं कर सकता और उस फिलोसफी के लिए नफजोज सिंग सिद्धू ठोक के खड़ा होगा एक मिनट आगे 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 बोलें दी आप मेरे ख़तम कर लें लिए एक मिनट दूसरी बाद आखीर में आखीर में वंदे एक्सप्रेस प्राइम इनट साब ने उद्गाटन किया आज हम भी वही करें